जय श्री गणेश जी, हर हर महादेव। मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक संस्थान की तरफ से आप सभी का बहुत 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 स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। जो शिव के फॉलोवर्स हैं, जो शिव के अनुयायी हैं, उनको तो मज़ा ही आ जाने वाला है। आज मैं आपको बताऊंगी कि हम भगवान शिव को जल क्यों चढ़ाते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि शिव जी 24 घंटे जल ही क्यों पी रहते हैं? हम भगवान शिव को जल क्यों चढ़ाते हैं और हमेशा शिव जी को जल में ही तर रखते हैं, ऐसा क्यों है? लेकिन इससे पहले सभी बड़ों को प्रणाम, छोटों को बहुत बहुत प्यार, और जो मेरे हम उम्र है उनको भी प्यार और आशीर्वाद है। भगवान श्री गणपति महाराज से बहुत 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 प्रार्थना करती हूँ, आप सबको खुश रखें, आपकी ज़िंदगी में खुशियों की भरपूर हो। मुझ पे मेरे माता पिता, भाई बहन और मेरा परिवार, और साथ में मेरे फॉलोअर्स, मेरे जो लोग हैं जो मुझे मानते हैं, जानते हैं, जो मुझसे प्यार करते हैं, और जो आप सभी का भगवान श्री गणपति आज आप सब पे कृपा करें, आप सब लोग बहुत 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 खुश रहें, ऐसी मैं कामना करती हूँ। और इसी मंगलमय कामना के साथ आज का इस शुभ प्यारे से वीडियो को शुरू कर रही हूँ। विघ्नहर्ता मंगल करता सुख करता दुख हर्ता श्री गणेशाय नमो नमः। ओम गंगणपते नमो नमः। तो भगवान श्री गणपति महाराज से आज्ञा लेके आज आपको बहुत ही अच्छी बात बता रही हूँ, मधुर। हम भगवान शिव को जल क्यों चढ़ाते हैं? आखिर शिव जी को जल ही क्यों चढ़ाया जाता है? लिंग पे, शिव के लिंग पे जल चढ़ाना क्यों जरूरी है? क्या हमेशा से ही शिवलिंग पे जल चढ़ता था? तो आज इसका आपको जवाब दे रही हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कुछ हजार लाखों वर्षों पहले, यानी कि जब सृष्टि का प्रारंभ हुआ था और देवता और असुर थे, उस समय एक मंथन हुआ था जिसको हम बोलते हैं समुद्र मंथन। इस समुद्र मंथन में बहुत सारी चीज़ें निकली थी, और आप जानते हैं माता लक्ष्मी, ऐरावत हाथी और कल्प वृक्ष और बहुत कुछ सोना चांदी सब मंथन के द्वारा निकला था, जड़ी बूटियां तक निकली थी। ऐसे समय में जब सबसे पहले की जो शुरुआत थी उसमें एक चीज़ निकली थी जिसको हम बोलते हैं जहर, यानी विष। क्योंकि अमृत भी निकला था तब, लेकिन अमृत से पहले विष निकला था। जब विष निकला तो विष के प्रभाव से दानव और जो सुर थे यानी कि देवता थे, वो दोनों ही भयभीत हो गए। किसी के अंदर भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उस विष को छू सके, और सब लोग, कोई भी जिंदा मरना नहीं चाहता, सभी लोग जिंदा रहना चाहते थे। और ऐसे टाइम में सब जगह घबराहट फैल गई कि आखिर ये है क्या। तब भगवान शिव ने सभी के कल्याण के लिए उस शिव को जी ने अपने दोनों हाथों में भर के उस पूरे के पूरे समुद्र मंथन में जो जहर था उसको अपने हाथों से उठाया और उसको पीना शुरू किया, गट गट गट। लेकिन जब वो पीने लगे तो माता पार्वती रो पड़ी और उनकी आँखों से आँसू आ गए और उन्होंने सोचा कि उनके पति इतना बड़ा बलिदान देने जा रहे हैं, जहर को पी रहे हैं संसार के भले के लिए, देवताओं के भले के लिए। तब उन्होंने, माता ने प्रभु का जो कंठ था उसको यहाँ से जोर से पकड़ लिया। जैसे ही देवी ने यहाँ से जोर से पकड़ा तो जो जहर था वो नीचे नहीं जा पाया <laughs> क्योंकि उसे भी पता था कि हाथ किसका लगा है, जगदम्बा का। <laughs> तो उन्होंने, देवी ने जब तक भगवान जहर को पीते रहे, देवी इसको इसी तरह से पकड़ती रही। हलाहल विष बोलते हैं जो बहुत ही जहरीला था, लाखों असंख्य कोबरा सांप है उनसे भी तेज। जब भगवान की कंठ से नीचे नहीं गया तो ये उनकी नीले रंग की हो गई, इसलिए उनको नील ग्रीवा भी बोलते हैं, नील ग्रीव वाले, यानी नीली गर्दन वाले। नीलकंठ महाराज आपने सुना होगा, हमारे उत्तराखंड में है और मेरे हरिद्वार से जब हम ऋषिकेश जाते हैं तो ऊपर की तरफ पड़ता है नीलकंठ महादेव, वहाँ पे वो मंदिर स्थापित है, वहीं भगवान ने जहर पिया था। तो नीलकंठ महादेव हम जाते रहते हैं। तो जब भगवान को यहाँ पे जहर लगा और माता ने इस तरह से पकड़ा तो उसके बाद क्या हुआ कि शिवलिंग का जो असर था वो नीला हो गया था। जहर का इतना असर था कि भगवान जो है उसको ना तो उगल सकते थे ना पेट में ले सकते थे। तब भगवान के इस जहर के असर को कम करने के लिए या इसे डाइल्यूट, क्योंकि जहर ही जहर को मारता है, इसको डाइल्यूट करने के लिए भगवान के ऊपर, जैसे हम शिवलिंग के ऊपर धतूरा चढ़ाते हैं तो भगवान को धतूरा दिया गया, भगवान को भाँग दी गई। भाँग है, धतूरा है, ये सब भी एक तरह से जहर ही होते हैं। ज़्यादा भाँग पीने से आदमी बौरा जाता है, धतूरा पियोगा तो ऊपर ही पहुंच जाएगा। तो ये भगवान को चढ़ाया गया क्योंकि विष ही विष को काटता है। और साथ में जल क्यों चढ़ाया? क्योंकि भगवान को जो विष की तासीर जो थी वो गर्म हो गई थी, तो उनके ठंडक देने के लिए, उनका जो पूरा का पूरा जिस्म है भगवान का, उसको ठंडक देने के लिए, उनके गले को तर्राहट देने के लिए, ठंडक क्योंकि उनको जलता था, इसलिए शिवलिंग पे जल चढ़ता है। तो जब आप शिव पे जल चढ़ा रहे हैं तो आप शिव जी पे जल नहीं चढ़ा रहे हैं, बल्कि यहाँ उनको ठंडक दे रहे हैं। कहाँ पे? गर्दन पे तर्राहट दे रहे हैं। तो इस तरीके से अब आपको समझ में आ गया होगा कि हम भगवान शिव को जल क्यों चढ़ाते हैं। जितना ज़्यादा आप भगवान शिव को जल चढ़ाते हैं, कच्चा दूध मिला के जल चढ़ाते हैं, बर्फ़ का दूध ठंडा पानी चढ़ाते हैं, उससे प्रभु को शांति मिलती है, उनकी जो जल गर्माहट है, जो जलन है वो कम हो जाती है। ये एक मान्यता है, ऐसा कहा जाता है हमारे पुराणों में। उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी, जो असली बात है। और मैं आचार्य संध्या सक्सेना इस कहानी के साथ आपको एक बता रही थी कि आखिर शिव जी को हम जल क्यों चढ़ाते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप कुंडली दिखाना चाहते हैं, हाथ की रीडिंग कराना चाहती हो या आपको कोई समस्या है, 81264763999 पे या नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। भगवान श्री गणपति महाराज महादेव आप सब पे कृपा करें। जो भी मेरी बताई हुई इस कहानी को सुने या आगे की तरफ फॉरवर्ड करे, उसमें प्रभु की लाखों गुना अनुकंपा बरसे, ऐसी मैं कामना करती हूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और जब भी शेयर करें तो और जब भी सुने तो विश्वास के साथ इस कहानी को सुने। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।